ध्यान देने योग जरूरी बाते समय निकाल कर जरूर पढ़ें कच्चे से ज़्यादा उबाल कर खाने पर फायदा होती है ये पांच चीजे इस तरह खाएंगे तो सेहत दुरूस्त रहेगे खानपान में अलग-अलग तरह की चीजे सामिल की जाती है लेकिन जहां कुछ फ्रूट्स कच्चे ज्यादा सेहत मंद होते हैं तो वहीं कुछ ऐसी भी चीजे हैं जिन्हें उबाल कर खाने पर शरीर को ज्यादा पोसक तत्तु मिलते हैं इस फ्रूट्स को खाना चाहिए उबाल कर जैसे एक नमर आलू भारती रसोई का अहम इसा आलू है अगर अलग-अलग सबजियों के साथ आलू को बना कर खाया जाता है आलू स्वाद में तो अच्छा होता ही है किसी भी खाने को कंप्लीट भी कर देता है यह एक ऐसी सबजी है जिसे कच्छा नहीं खाया जाता है और शेहत को आलू के पूरे फायदे इसे उबाल कर खाने पर ही मिलते हैं आलू को उबलकर या फिर भूनकर खाने पर इसका स्वाद भी बढ़ता है और शरीर को पूशक भी ज्यादा मिलता है राजमा और छोले बींस दालों और छोले को पूशक तत्यों का पावर हाउस कहा जाता है इसे सरीर को कॉंपलेक्स कर्वहाइड मिलते हैं साथ ही इसमें प्रोटीन की भरपूर मात्रा होती है उन्हें शलाद, दाल, शू, परश्टू, बगेरा बनाने में इस्तिमाल कर सकते हैं सकरकंदी आलू की ही तरह सकरकंदी को भी खान-पान का हिस्सा बना सकते हैं इसमें बीटा, कोरोटीन, एंटी, ऑक्सिडेंट और बिटामीन ए की अच्छी मात्रा होती है बीटा, कोरोटीन आखों की रोशनी बढ़ाने और इम्मुनिटी सिस्टम को मजबूत करने के लिए होता है ऐसे में शकरगंदी को पूरे फाइदे पाने के लिए उबाल कर या भून कर खाय जाता है ब्रोकली हरी शब्चियों में ब्रोकली को बेहत फाइदे मन्द माना जाता है इसमें बिटामिन सी और फोलेट की अच्छी मात्रा होती है और साथ ही यह सोल्लूबल फारवर की अच्छी स्रोथ होती है ब्रोकली को वाल कर खाने पर सबसे शरीर को भरपूर मात्रा में पोसक मिलता है प्रोंस प्रोंस को सबसे बहतरी है इसी फूट में से एक माना जाता है इसके अंदर पाए जाने वाले कई अन्य तत्तों को विमारियों से दूर रखते हैं इसका सेवन उवाल कर सलाद या सूप के साथ कर सकते हैं इससे आपको प्रोंस के सभी लाप प्राप्त होंगे पालक पालक पनीर तो सभी को पसंद आता है लेकिन अगर आप इसे उवाल कर खाएंगे तो यह इससे शेहत को भी धिरो फायदे मिलेंगे इससे अपनी टाइड में सामिल करके आप सरीर में प्रोटीन, आरल, किल्शियम जैसे पोसकततों की कमी को पूरा कर सकते हैं कॉर्ण इसे भून कर खाना सभी को अच्छा लगता है लेकिन बता दे कि अगर आप इसे उबाल कर खाते हैं सेहत को फायदा अधिक मिलता है यह आईरन, मेगनिशियम, बिटामिन बी और जिंग से रीच होता है ऐसे में आपको बदलते मुसम में कई बिमारियों से बचा सकता है आज का वीडियो बसकी इतने ही मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई, टेप केर, बेस्ट आप लग, ठेंक यू झाल झाल झाल